तो अब हम बात करते हैं vermicompost के बारे में। vermicompost होता क्या है? vermicompost जैसे कि मैंने बताया, शब्द बना है वर्मी और कंपोस्ट से। कंपोस्ट का मतलब आपको समझा दिया गया। Vermi stands for worms, worms से वर्मी निकला है। केंचुआ खाद इसका हिंदी का नाम है। सिंपल एक परिभाषा में बात किया जाए तो वो है vermicompost is केंचुआ खाद। किसी भी बायोडिग्रेडेबल चीज़ को जब एक स्पेशल तरह के वर्म्स खाते हैं तो उनका जो एक्सक्रीटा, उनका जो फीकल मैटर निकलता है, जो ब्रेक डाउन हो करके डाइजेशन के थ्रू ऑफ अ अर्थवॉर्म निकलता है, उसे vermicompost कहते हैं। अगर हम इसको फार्मिंग और क्रॉप कल्टीवेशन के एंगल से बात करें तो इसमें जो आपका सबसे इंपॉर्टेंट रॉ मटेरियल बायोडिग्रेडेबल है वो होता है किसी भी पशु का डंग, किसी भी पशु का faecal matter. It can be a cow, it can be buffalo, even goats. आपका जो भी कैटल स्टॉक होता है, जो भी आपका डंगर होते हैं, पशु होते हैं, उनका जो एक्सक्रीटा होता है, काउ डंग, बफेलो डंग, ये मेजरली यूज़ किया जाता है फार्मिंग से रिलेटेड जो लोग हैं, अगर उनको composting करनी है तो। उसका सिंपल सा कारण है, जितना आप रॉ मटेरियल जो कि बायोडिग्रेडेबल मटेरियल है डालेंगे इस प्रोसेस में, उतना ही कंपोस्ट निकलेगा। अब अगर आप एक होम गार्डनर हैं तो जाहिर सी बात है आपको अपने प्लांट्स के लिए ही कंपोस्ट चाहिए, तो आपके किचन बकेट में जो भी डिग्रेडेबल वेस्ट है उससे आप कंपोस्ट बना के फुल सफिशिएंट रह सकते हैं। बट अगर आपको अपनी फील्ड्स में कंपोस्ट चाहिए और फर्टिलाइज़र डालना है तो आपको जो बायोडिग्रेडेबल मास है, जो मटेरियल है, वो लार्जर अमाउंट में चाहिए, वो ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए, और वो ज़्यादा क्वांटिटी में तभी मिल सकता है जब वो आपकी कैटल फीड, जब आपके कैटल स्टॉक से वो मिले। इसीलिए जो लोग इन्हें इस प्रैक्टिस को, vermicomposting को लार्ज स्केल पे करते हैं, उनके लिए या करना चाहते हैं, उनके लिए single most important first raw material जो है that is dung, cow dung, buffalo dung, whatever type of your cattle stock, उनका उनका वेस्ट। तो जैसे कि मैंने बताया कि vermicompost biodegradable cow dung या किचन वेस्ट से बनता है, जिस पे एक खास तरह के वर्म्स फीड करते हैं और वो जो वेस्ट निकालते हैं अपना ब्रेक डाउन करके उस रॉ मटेरियल को, उस बायोडिग्रेडेबल मटेरियल को, वो कंपोस्ट होता है। क्योंकि ये वर्म्स के थ्रू आ रहा है, इसे हम vermicompost बोलते हैं, यानी कि केंचुआ खाद।
ये दिखने में बिल्कुल जैसे आप समझिए चाय की पत्ती जैसा होता है, ग्रैनुलर फॉर्म में होता है। इसमें अच्छा मॉइस्चर कंटेंट होता है। जब हम प्रैक्टिकल एप्लीकेशन पे आएंगे और हम आपको अपनी फील्ड्स में दिखाएंगे vermicompost, तो आपको इसके टेक्सचर और इसके मॉइस्चर और इस, इसकी फिजिकल अपीयरेंस के बारे में और बात की जाएगी। vermicompost मैंने जैसे बताया चाय की पत्ती की तरह होता है, लूज़ होता है, पोरस होता है, वाटर रिटेंशन की कैपेसिटी इसमें होती है। vermicompost की जो न्यूट्रिएंट प्रोफाइल है वो बहुत ज़्यादा रिच है। अब आप बात को समझिए कि इस प्रोसेस को समझिए हो क्या रहा है। बायोडिग्रेडेबल स्टफ एक वर्म खा रहा है और अनदर बायोडिग्रेडेबल स्टफ बना रहा है विच इज़ कॉम्पोस्ट। हुआ क्या इस पूरे प्रोसेस में, वो जो बायोडिग्रेडेबल आपका कैटल फीड या जो भी आपका बायोडिग्रेडेबल वेस्ट था उसके अंदर भी न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अच्छा, अब हम बात करते हैं कि vermicomposting करा कैसे जाता है। vermicomposting अभी तक आपने समझा कि किसी भी बायोडिग्रेडेबल मास को वर्म्स खाते हैं और जो एक्सक्रीट करते हैं वो vermicompost होता है। अब हम इसे फैसिलिटेट कैसे करते हैं, कैसे करते हैं? दो तरीके के मेथड्स होते हैं। देखिए, vermicompost, vermicompost जो वर्ड है इसके दो पार्ट्स हैं, vermi and compost. Vermi stands for the worms and compost, as the word is very literal, stands for compo, जो खाद होती है, जैसे फर्टिलाइज़र बोलते हैं। कॉम्पोस्ट एक तरह का फर्टिलाइज़र होता है। आज हम वेरियस चीज़ें जो खाते हैं, जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स हैं हमारे, और जो हम प्लांटेशन करते हैं, होम गार्डनिंग वाले जो प्लांट्स रखते हैं, फ्लावरिंग प्लांट्स एंड गार्डनिंग में जो भी पौध होती हैं, एडिबल नॉन एडिबल, जो भी एक ग्रोइंग सब्सटेंस है जिसको सॉइल एज अ मीडियम चाहिए, उन्हें कहीं ना कहीं फर्टिलाइज़र भी चाहिए।